एक समय की बात है, किसी एक राज्ज में हरिशंकर नाम का राजा राज करता था, उस राजा के तीन बेटे थे, उसकी ख्वाहिश थी कि वह उसका सबसे काबिल बेटा उसकी राजगदी संभाले, लेकिन वह इस बात लेकर संशय में था कि तीनों में से किसे वह अपना को एक तरकीब सूझी, उसने उसी समय अपने तीनों बेटों को बुलाया और कहा, बेटे, आज मैं तुम सबसे एक सवाल पूछता हूँ, अगर तुम लोगों के सामने एक गुनेगार खड़ा हो तो खड़ा हो तो तुम उसके साथ क्या करोगे, इस पर राजा के पहले बे पिता जी, हमें उसे सजा देने से पहले इस बात की जाच करनी चाहिए कि उसने सही में अपराध किया है या नहीं, इसके बास तोता पांच दिन के लिए अपने माता पिता के पास चला गया, छठे दिन जब वह राजा के पास लोट रहा था, तो उसने सोचा कि क्यों न वह मराज के लिए कुछ उफार ले लिया जाएं, फिर वह परवत की ओर निकल पड़ा, दरसल वह महराज के लिए अमरत फल लेना चाहता था, वहां पहुचते पहुचते रात हो गई, तोता ने परवत पर पहुचकर फल तो ले लिया, लेकिन रात हो जाने के कारण वह आगे नहीं बढ़ा और वहीं रुख गया, उस रात जब तोता सो रहा था, तभी एक सांप वहां आया, और उसने राजा के लिए गए अमरत फल को खाने लगा, सांप ने फल को खाया, इस कारण उस फल में जहर खैल गया था, हालांकि तोते को इस बात की भनक तक नहीं थी, अगली सुभह जब वह जगा, तो फल लेकर महल की ओर चल पड़ा, जब वह महत पहुचा, तो खुशी खुशी सीधे राजा के पास गया, और कहा, महराज मैं आपके लिए यह अमरत फल लेकर आया हूँ, आप इसे खाएंगे तो सदा के लिए अमर हो जाएंगे, यह सुनक कर राजा काफी प्रसन्न हुए, उन्होंने तुरंट उस अमरत फल को खाने के लिए मांगा, इस पर एक मंत्री ने कहा, जरा रुकिये महराज, आप इस फल को बिना जाच किये कैसे खा सकते हैं, एक बार यद देख तो लीजिये की तोता द्वारा लाया गया, यह अमरत फल सही है या नहीं, राजा उस मंत्री की बात से सहमत हुआ और कहा कि तुरंट इस फल को एक कुट्टे को खिलाया जाए, राजा का आदेश पाकर सैनिक ने फल का एक टुकड़ा कुट्टे को खिलाया, फल खाते ही कुट्टे की मौत हो गई, यह देख राजा गुस्से से ठीक उसी स्थान पर एक पौधा निकल आया, यह देख राजा को लगा कि यह उसी जहरीले फल का पौधा है, उसने सभी को आदेश दिया कि उस पेड का फल कोई नहीं खाएगा, कुछ दिन बाद एक व्रिध व्यक्ति उस पेड के नीचे आराम करने के लिए रुका, उसे धूख भी काफी जोर से लगी थी, उसने उसी पेड से फल तोड़ा और खाने लगा, फल खाने के बाद वह बूढ़ा व्यक्ति एक दम से जवान हो गया, राज ने जब यह देखा तो वह आश्चर्यकित रह गया, उसे समझ आ गया कि वह फल जहरीला नहीं था, उससे पभ बढ़ी गलती हो गई, उसने बिना सच्चाई जाने तोता को मार दिया, इसे लेकर उसे काफी पच्चतावा भी हुआ, इसके लिए वह मन ही मन खुद को कोसने लगा, इधर तीसरे राज कुमार की कहानी खत्म होने के बाद, राजा हरिशंकर ने उसे ही अपना उत्राधिक कारी नियुक्त किया, इसके बाद राज्य में जश्न मनाया गया, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी बिना जाच किये किसी को सजा नहीं देनी चाहिए